नमस्कार दोस्तों, आईटी के सभी छात्रों की मेरी क्लास में स्वागत है। मैं आपके लिए एक बहुत छोटा सा अच्छा एक टॉपिक लेकर आया हूं जिसमें आप लोगों को बताऊंगा ELCB और RCCB दोनों में अंतर क्या होता है, आप लोग इसको अधिकतर कहाँ पर लगाते हो और इसको लगाने का क्या फ़ायदा होता है, इनको क्यों लगाना चाहिए, ये सारी डिटेल्स इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस वीडियो को आप संपूर्ण देखें और देखने पर आपको पता चलेगा कि ELCB क्यों लगाते हैं, R C B, RCCB क्यों लगाते हैं, पूरी डिटेल मिलने वाली। आपको ELCB का मतलब होता है earth leakage circuit breaker, earth leakage circuit breaker. और आगे जो RCCB का मतलब होता है वहाँ लिखते हैं रेजिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर। आप लोगों को ये पूरी डिटेल्स, आप लोग ये फुल फॉर्म याद रखें। अब मैं बताता हूँ कि यहाँ पर आप लोग जानते भी होंगे कि ELCB earth leakage circuit breaker का कार्य क्या पर होता है। इसका कार्य की बात करें, कार्य क्या होता है, कार्य बेटा ये कार्य ये करता है, जैसे आपके जैसे मोटर लगी हुई है, घर में चक्की लगी हुई है, आप उस समय मान लो बॉडी अर्थ हो गया है, जमीन के संपर्क हो गया, आपका कोई तार टूट कर जमीन के साथ में संपर्क हो गया है या किसी व्यक्ति के संपर्क में आ गया है, तो वहाँ पर किसी न किसी अर्थ बन चुका है। क्या है ना कि कोई मशीन का तार टूटा है या मेन सप्लाई का तार टूटा है, वह किसी के अर्थ के संपर्क में आ गया। अर्थ के संपर्क में आने से, अर्थ के संपर्क में संपर्क में आने से ये क्या जाएगा, ऑफ हो जाएगी। ये ये आपकी ELCB क्या हो जाएगी, ऑफ हो जाएगी। मान लो आप कोई व्यक्ति अर्थ के संपर्क में आ गया और वहाँ मशीन कोई अर्थ के संपर्क में आ गई, उस सिचुएशन में ELCB आपके युक्ति को ऑफ कर देगी। बात समझ में आई या नहीं आई? अब देखो ये क्या काम करता है कि इस समय ये सिचुएशन तो बात समझ में आ गई सर, तो ये क्या करेगा, ELCB क्या करता है, जैसे आपके वोल्टेज, वोल्टेज आप जानते होंगे, वोल्टेज मैं यहाँ लिखता हूँ कि वोल्टेज और धारा दोनों में आपको अंतर मिले, यानी वोल्टेज और धारा में अंतर मिले। जब धारा आपका करंट चल रहा है, आपकी लाइन चल रही है, उस लाइन के अंदर वोल्टेज और धारा में अंतर मिले और उसमें अंतर मिले तब ये क्या कर देगी, ऑफ कर देगी, यानी ये आपकी ट्री ये क्या कर जाएगी, ट्रिप कर जाएगी, यानी ऑफ हो जाएगी उस समय। मेरी बात समझो, ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसकी वजह से ये कुछ सेकंड यानी आपकी 30 सेकंड में मस, किसी भी मशीन हो या आपका कोई यंत्र हो, आपकी मोटर हो, चाहे आपका कोई बॉडी के मान लो किसी मशीन या मशीन की पूरी बॉडी उसके स्पर्श हो रखी हो या कोई व्यक्ति इस किसी मशीन के संपर्क में आ गया हो, तो उस सिचुएशन में आप लोगों की ये मशीन पूरी क्या कर देगी, ट्रिप कर देगी। ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है।
अब देखते हैं आप लोग गांव के, जैसे गांव के इलाके के लोग हो, ज़्यादातर गांव के लोग क्या होते हैं जानते नहीं है, क्योंकि मान लो एक एमसीबी लगा दी और मानते कि करंट आए जन ठा पड़ जाए, यूँ नहीं पड़ेगा। मेरी बात सुनो, क्योंकि गांव के लोगों को ये बता देते हैं कि जैसे आप गांव के हो सिटी के वैसे भी जान पूछ के या उनको पूरी डिटेल से लोगों से पूछताछ से पता चल जाता है, जबकि गांव के लोग सिर्फ एक एमसीबी लगाते हैं, मुझे पता है। आपको ELCB लगानी चाहिए, ELCB आपके बहुत हेल्प करती है, मनुष्य की अपनी ज़िंदगी बचाती है। और आपने ELCB लगाई है, मान लो आपके लगी हुई तो उसको किस क्रम में लगी वे भी डिटेल्स इसमें बताने वाला हूँ। तो आप लोगों को जैसे आपके एमसीबी लगी है उस एमसीबी का आगे सरणी क्रम में ELCB लगा दो, और ELCB लगाई है तो आपके मान लो कभी भी मान लो मोटर चल रही है, आपकी बिलावने की मशीन है, वहाँ पर आपके बॉडी अर्थ हो गया, वहाँ जो करंट है वह पूरा अर्थ हो चुका है, उस समय आपका हाथ लगा नहीं, उस समय ये सिचुएशन ऑफ हो जाएगी, आपका करंट तक नहीं आएगा। तो ये आपकी एक सुरक्षा युक्ति है। दोनों दोनों है क्या, ये दोनों सुरक्षा युक्ति है, आप लोगों को ध्यान रखना है, ये सुरक्षा युक्ति है, ठीक है, ये सुरक्षा युक्ति दोनों। अब मेरी बात सुनो, अब यहाँ पर एक बात ये आती है कि सर ये लगा तो लेंगे, हम घर पर इसको लगा तो लेंगे, जबकि ये कहीं की ये ट्रिप नहीं होती भाई, वहाँ कोई मान लो ELCB ट्रिप नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है, आपको जहाँ से खरीदी उससे आपको चेंज करा लेनी है, क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता कि ये ट्रिप लेती या आप उसको चेक करने का प्रयास करें। मान लो आपका ये फेज है, आप फेज का मतलब बोलते हैं, आप लोग मेरी बात सुनो, जो करंट वाला तार न्यूट्रल जिसको आप बोलते हो जिसमें करंट नहीं आता है। अब ये दोनों तार है, मान लो ये फेज तार है और आपकी मोटर है, जैसे मैं आपको यह यहाँ आपकी मोटर है, यहाँ मोटर के अंदर आपने संपर्क कर यहाँ दिया हुआ है। अब ये तार तोड़कर इसके मोटर के लगा लो और यहाँ पर आपने ELCB लगा लो, यानी ELCB लगाओ, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर लगाओ। उस सिचुएशन के अंदर आपकी यहाँ पर मोटर अर्थ होते ही ये आपकी ट्रिप हो रही है तो आपकी ELCB ढंग रूप से कार्य कर रही है, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं करेगी, आपकी ये सुरक्षा करेगी। अब देखते हैं दूसरी बात, इसको श्री टेस्ट लैम्प के द्वारा भी टेस्ट कर सकते हो, वह मैं आपको वीडियो बनाता बताने वाला हूँ, आगे आपको प्रैक्टिकल वीडियो आएगा ना उसमें मिल जाएगा, क्योंकि ये श्री टेस्ट से कैसे चेक करते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ ये कैसे, जैसे आपकी मोटर मान लो आपके सिंगल फेज की मोटर है, वहाँ पर आपके पाँच एम्पियर लेती है, ठीक है, उस सिचुएशन में आपके पाँच एम्पियर में सही मोटर चलती है। अब मान लो आपकी मोटर उस समय बीस एम्पियर लेना लग जाए और उस सिचुएशन में ये बार बार क्या कर देगी, उस समय इसको ट्रिप कर देगी। मान लो कोई छोटी सी उसमें कोई दिक्कत हो, बेरिंग जाम हो या उसके अंदर कोई कचरा फंस होगा बेरिंग में, उस सिचुएशन में एम्पियर बढ़ रहे हैं तो वहाँ पर ये आपकी क्या कर देगी, कुछ क्षण या तीस सेकंड के अंदर इसको आपको क्या कर देगी, ऑफ कर देगी। ये भी आपको किस में लगानी चाहिए, सरणी क्रम में लगानी चाहिए। ये भी डिवाइस दोनों भी सरणी क्रम में लगाई जाती है। सरणी क्रम होता माला का क्रम जिसके अंदर आपके बीच में लगती है। ये दोनों डिटेल्स आप लोग समझ गए होंगे। अब मैं आप लोगों को बताता हूं, आप लोग सब जानते होंगे कि कहीं भी आपको अधिकतर मान लो आप लोग जैसे कहीं के जैसे रहने वाले हो, तो मैं आपको बता दूं कि सर ये कितने एम्पियर तक कार्य कार्य करती है और दोनों कितने कितने एम्पियर तक कार्य करती है। मैं ये कहता हूँ कि ये 630 एम्पियर तक कार्य करती है। ELCB 630 एम्पियर आप थ्री फेस में भी लगा सकते हो। ये आपके कितने एम्पियर तक करती है, ये 300 मिली एम्पियर तक कार्य करती है, यानी मिली एम्पियर तक ये कार्य करती है। अब मेरी बात समझ गए, यानी मिली का मतलब आप समझते होंगे, यानी दस की पावर माइनस तीन ये समझ गए होंगे। मैंने आपको मिली मेगा ये सारा भी पहले लिखा चुका हूँ मैं। तो ये मेरी बात समझो कि यहाँ पर आप लोगों को ये तीन ये छह सौ छह सौ तीस एम्पियर तक कार्य करती है, ये 300 मिली एम्पियर तक कार्य करती है। अब मान लो ये ये टू फेज यानी ये डबल पोल भी होती है, देखो ये डबल पोल भी होती है, टू पोल जिसको टू बोलते हो, जिसको आप फोर पोल तक भी इसका यूज होता है, फोर पोल में भी मिलेगी। देखो इसमें भी हो सकता है, इसमें भी देख लेना, इसमें भी आपके सिंगल, देखो इसमें भी डबल पोल भी मिलेगी, फोर पोल भी मिल जाएगी, ये आपको थ्री पोल भी मिल जाएगी। अब मेरी बात समझो, इसमें आप लोगों को एक ऊपर पुश बटन होता है इस प्रकार का, आर आर सी बी में ऊपर एक पुश बटन होता है। आप इसको जब खरीदते हो ना, इसके ऊपर एक पुश बटन होता है। इस पुश बटन का काम क्या होता है बेटा, जैसे ये पुश बटन अब आप दबाओगे ना, उस समय ये पूरी सप्लाई कर देगा, ऑफ कर देगा। क्या कर देगा, ऑफ कर देगा। ये सिचुएशन ऑफ करे तो ये आपकी मशीन क्या है, सही है, है ना, पूरी, यानी ये आपकी आर सी, जैसे RCCB आपकी क्या है, सही है, राइट है। मान लो ये आपने दबाया है और ये ऑफ नहीं हो रही है, मान लो आपके नहीं दबाने के बाद में ऑफ नहीं हो रही है, वो ओनली ऑन रह रही है, तो उस सिचुएशन में ये क्या है, खराब है। क्या है भाई, खराब है। इस सिचुएशन में ध्यान रख लेना कि आप इसको लाते हो तो उसको चेक कैसे करते हो। ऊपर एक पुश बटन होता है दबाने वाला, उसको दबाओ, लाइट आपने श्रेणीक्रम में जोड़ दिया, श्रेणीक्रम में जोड़ने के बाद में उस पुश बटन को दबा दो, दबाने के बाद में आपकी सप्लाई कट रही है, ऑफ हो रही है, तो ये सही है। मान लो आपने उस पुश बटन को दबाया और पुश बटन में वहाँ कोई सिचुएशन में वहाँ पर कोई प्रकार की सप्लाई ऑफ नहीं हो रही है, तो ये क्या है, खराब है। देखो ये पुश बटन में होता क्या है, ये अंदर क्या करता है, शॉर्ट सर्किट करता है, धारा को बढ़ा देता है, वोल्टेज को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से यह क्या हो जाती है, ट्रिप हो जाती है। तो ये मेरी बात थी आप लोगों को। देखो आप लोगों को मैं कहता हूँ अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर 100% घर पर लगाना चाहिए। मान लो आप कोई विद्युत के कारीगर मिस्त्री हो या इलेक्ट्रिशियन के बहुत अच्छे जानकार हो, तो भी कहीं गांव में नहीं लगाते हो, जैसे उपभोक्ता को पता नहीं होता है, तो उनको राय जरूर दे कि भाई हम एमसीबी लगाते हैं, जबकि एमसीबी आपको पता ओवरलोड हो गया उसमें कार्य करेगी, जबकि अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर में आपका एमसीबी कार्य नहीं कर पाएगी। तो उस सिचुएशन में उन लोगों को बताए कि मान लो घर में कहीं अर्थ हो गया, कहीं मान लो व्यक्ति किसी तार के छू लिया, मान लो कोई थोड़ा सा बॉडी अर्थ मशीन है उसको हाथ लगा लिया, या मशीन कोई बॉडी अर्थ होगी उसको, उसको अपनी सुरक्षा से बचाने के लिए ELCB का प्रयोग जरूर करें, और जिससे आपकी किसी भी व्यक्ति से इतनी राय से मेरे खिलाफ, मेरे मेरे ख्याल से किसी व्यक्ति की ज़िंदगी बच सकती है। ये ये यंत्र है जो मशीन अपने विद्युत के संपर्कों को क्या करना है, सुरक्षा युक्ति, ये दोनों ये सुरक्षा युक्तियां हैं और सुरक्षा युक्ति आप लोगों को मेरे ख्याल से अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये पूरी राय मुझे इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। इसे पीछे वाला एक मेरे वीडियो आप लोगों को डाल रखा है जिसमें आपके सुविधा बेस पर, जिसमें जीएसएस पर आप लोगों को इलेक्ट्रिशियन वाले बच्चों को लेते हैं, उनकी डिटेल्स पूरी पीछे वाले वीडियो में दे रखी है, उनको कैसे लगाया जाएगा और जो लगे हुए हैं ऑलरेडी उनको किस प्रकार से जॉब मिलेगी। Thank you दोस्तों, इसी के साथ में मैं आपकी क्लास को यहाँ।